नमस्ते भारत आप सभी का स्वागत है मेरे यूटुब चैनल पे चेक्स वर्ल्ड तो आज हम सीखेंगे एपल खीर बनाना बहुत ही जादा टेस्टी लगता है बहुत ही जादा आसान है इस वीडियो में टिप एंड ट्रिक्स के साथ बताऊंगे कि आप एपल खीर कैसे बना हुआ जाए हमने नहीं के लिए हमें सबसे पहले यहां पे दो एपने हैं मीडियोम साइज के अपन अगर आप चोटे वाले एपल ले रहे तो चार एपल का इस्तमाल करें एपन को हमें अच्छे से दो लेंगे और चील लेंगे है अब हम यहां पे एपल को कद्धु कस करें कड़ाई गर्म हो जाएगा तब हमें इसके अंदर डालना है तू टेबल स्पून घी और घी डालने के बाद हमें घी को अच्छे से गरम कर लेना है घी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो यहां पर भी का ही इस्तमाल करें घी हमारा अच्छे से गरम हो चुका है तब हम ग्रेट किया था और अपल डालने के बाद हमें एपल को यहाँ पे अच्छे से भूल लेना है जैसे जासे आप इपल को भूनते जाएंगे आपपल का जो पानी है वो निकलना शुरू हो जाएगा ठोड़ी देर बाद आप देखिएगे आप तर में निमकहा तताल चुका है अब हम हमें इंप यह यह पर पतीला लेना एक ज़ता है केया दोड़ के और लेंगे दोड़ कर दोड़कर लेना है और रॉट को अच्छछ चाण लेना है जैसे बॉद्ग ऎम्हों यहां Superior गार्म होजाएं गारम europsi तक करना है deo दूद की चेह कंसिस्टं इन ताहिसय थोड़ी कम के बाध डूद की अंदर डाल एसके हैं dalागा लाध divergence इनलीлись भाद दूद की सटर करनेके बाद दूद को सटर करने के भाद आप डेखेंगे हमारे नाधिव सीकाओ म Expect अंदर कें और किसार कर सकते अगर आप को दूध कें अदर कलर चाहिए तो हमरे तो थोड़ी 1-5 क je बाद आप देखेंगे हमारे दूद्ध की छो धोड़ी दूद को अच्छे से mix कर लेंगे और अगर आपका एपल या दूद इनमें से कोई भी अगर एक गरम रह जाता है थंडा नहीं रहता है तो आपका दूद जो है वो फट सकता है तो यहां पर सबसे जादा ध्यान दे कि आपका एपल और दूद दोनों ठंडा होना चाहिए और और एपल खीर को हम अच्छे से mix कर लेंगे और यहां पर हमारा एपल खीर बन करके त्यार हो चुका है अब हम इसको बाउल के अंदर निकाल लेंगे एपल खीर बनाना बहुत ही आसान है बच्चों को बहुत जादा पसंद आता है आप इसको occasionally भी बना करके खा सकते हैं इस तरीके से आप एपल खीर बनाएं जिससे आपका एपल खीर जो है वो नहीं फटेगा और आपको मेरा यह एपल खीर रेसेपी कैसा लागा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताए तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें सब्सक्राइब करें और बैल आकन दवाना ना भूलें मैं हर दिन नहीं नहीं वीडियो लेकर कर आतू तो चैनल पे बने रहें तब तक के लिए थैंक यू फो वाचिंग